गाओं में सरकारी हैंड पंप के आसपास कुछ विचित्र घटनाई होने लगी। सभी लोग उन घटनाओं से अचम्भित थे। अरी दीदी का तुम रात सुने रही ये हैंड पंपवा खुद्दे चड़त रहा। राती बारव बजे भला कौन पानी भरे आई। हमें तो बहुत डर लागतबा। हाँ रानी हम सुने रही। हमार रिंख्या के पापा तक कहत रही कि हम जाके देखा। हम उनके रोक लिहिस। कौन जाने का बला होई। फिर उसी रात फिर से बारव बज़ते ही वह हैंड पंप खुद से चलने लगा। सभी गाउवाले सुन रहे थे पर किसी की हिम्मत नहीं हुई कि जाकर देखे। फिर सुबह होने पर अरे मीना दिदी चला हो हंद पंपवा पर पानी भरे के हमें अकेले जाते डर लागतबा। फिर वे दोनों हैंड पंप पर जाती हैं वहां पहुंच कर उनकी आँख फटी की फटी रह जाती है। वहां किसी के पैर का निशान होता है जो इंसानी पैर से दुगने साइज का होता है। इदेखा हो रानी हम कहत रहे ना कुछ गर्वर जरूर बाग इदेखा भला किस इंसान के इतना बड़ पैर हुई तभी वहाँ पिंकी आ जाती है अरे दीदी क्या हुआ आप दोनों इतनी परिशान क्यों है इदेखो बेहन इतना बड़ का पैर लागत है कवनों शेतान इहंद पंपुआ पे आया रहा कमान दीदी कोई प्रैंक कर रहा हुगा हमारी सिटी में तो ऐसे बहुत करा जाता है अरे आप शहर से आई रही पिंकी बेहन आप इस अब ना समझे फिर रात होने पर हैंड पंप फिर खुद से चलने लगता है ममी मैं जा रहे हूं हैंड पंप के पास मैं अभी सबक सिखाती हूं इस नमूने को फिर जैसे ही पिंकी वहाँ पहुँचती है वह दंग रह जाती है वहाँ पर एक आजीबो गरीब चुड़ाल थी आ गई बहुत इंतजार कराया तुम गाँवालोंने दो दिन से कोई खोपड़ी खाने को नहीं मिले मेरा तो सिरी दर्द हो गया ये हैंड पंप चला चला के कितने दिनों में एक शिकार आया है पिंकी हाथ जोड़ कर अपने घुटनों पर बैठ चाती है चुड़ैल जी I'm so sorry मुझे लगा कोई गाँवालों से प्रैंक कर रहा है मुझे माफ कर दो चुड़ैल जी मैं तो पास के शेहर में पढ़ती हूँ इस गाँव में घूमने आई हूँ पर चुड़ैल उसकी विंती नहीं सुनती और उसकी खोपड़ी खा जाती है फिर अगली सुबा अरे मीना बेहन देखा थो आज तो इहां खून भी पढ़ाबा कवनों अन्होनी हो गई लागतबा तभी पिंकी की मा वहां आ जाती है अरे कल रात से मेरी पिंकी घर नहीं आई वो रात इस नल पर आई थी यह खून कैसा पड़ा है कहीं यह मेरी पिंकी का तो नहीं अरे भोजाई हम उसे कल ही कहे रहें कि जादा लेक्चर का जाड़ो लगता है उसके साथ कुछ गलत हुई गवादा थोड़ी देर में जाड़ियों में उन्हें पिंकी की सिरकटी लाश दिखती है यह बात पुरे गाउं में फैल जाती है सब फैसला करते हैं कि अब से इस हैंड़ पंप पर कोई नहीं आएगा फिर रात होने पर वह चुडैल फिर से हैंड़ पंप पर आकर उसे चलाने लगती है पर कोई नहीं आता लगता है गाउं वाले चालाग बन रहे हैं इनको किसी और तरकीब से बुलाना होगा नहीं तो हम भूकी मर जाएंगी फिर वह चुडैल पिंकी के घर के पास पहुच जाती है वहाँ जाकर चुडैल पिंकी की आवाज में उसकी मा को आवाज देती है ममी ममी दर्वाजा खोलो ममी ममी पिंकी के आवाज सुन उसकी मा जट से दर्वाजा खोलती है वह बाहर चुडैल को देख पिंकी की मा कांपने लगती है पिंकी यह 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 तुझे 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 क्या हुआ मैं कोई पिंकी बिंकी नहीं तेरी पिंकी तो कब की हजम भी हो गई होगी अब तू मेरा खाना बनेगी मूर कौरत फिर चुड़ैल उसकी खोपड़ी काट कर निकाल लेती है और उसे खा जाती है फिर सुबा होने पर पिंकी की मा की सिरकटी लाज देखकर पूरे गाउं में हाहाकार मच जाता है किसी को कुछ समझ में नहीं आता कि ये कौन कर रहा है क्यूं कर रहा है सुनत हो जी उस सहर वाली मा बेटी के कोई मार के मुंडिक गायब कर दिया रहा लगता है कौनों भूत पिसाची सब कर रहा है तुम बाहर ना जावा तुमका कुछ हो गए तो हमका करब अरे हमका कुछ ना होई हम जात रहे हो हैंड पंपवा के आसपास सीसी टीवी कैमरा लगाई खाते रहा ताकि देख सकें आखिर मामला काबा फिर वह गाउं की कई दिवारों पर सीसी टीवी कैमरा लगा देता है रात होने पर वह चुडैल वापस आती है वह थोड़ी देर हैंड पंप चलाती है पर कोई नहीं आता वह गाउं में पिंकी और उसकी मा की आवाज निकाल कर सब को बुलाती है पर कोई नहीं आता लगता है गाउं वाले बहुत होश्यार हो गए हैं, कुछ करना पड़ेगा तो अगर हम दो दिन भूखी रही तो मर जाएंगी सुबह होने पर अरे सुबह सुबह कहां जावदबा, रात तु शैतानी शक्ती सारे गाउं में घूम रही अरे तु डरा ना, हमार राज कुमारी, हमका कचुना होई हाँ, हम जायर है CCTV कैमरा से रिकार्डिंग लई खाते रहा फिर वे सब गाउंवाले CCTV कैमरे से रिकार्डिंग निकालते हैं, टीवी पर चलाते हैं और चुड़ैल का सारा सच उनके सामने आ जाता है वे यह भी सुन लेते हैं कि अगर वे चुड़ैल दो दिन भूखी रही तो मर जाएंगी गाउंवालों, हमारे सामने एक बहुत खतरनाक दुश्मन है, इसे हराने के लिए हमने बस ये करना है कि हम तीन दिन तक अपने घरों में कैद रहें मैं गाउंवे तीन दिन के लॉगड़ैल का एलान करता हूँ लॉगड़ाउन होने के बाद वे चुड़ैल दो दिन तक गाउं में आई, अपना शिकार पकड़ने के लिए उन्होंने कई तरकीबे लगाई पर कोई अपने घर से बाहर नहीं आया और वे चुड़ैल मर गई